Hello everyone, welcome to Khushikidiniya. Khushi की दुनिया में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
आज के समरी में सकारात्मक सोच की ताकत बताने वाली एक ऐसे selfhelp book जिसे पढ़ करके दुनिया भर के लोगों ने अपने अंदर अविश्वसनीय बदलाव फील किया है। इस किताब का नाम है रहस्य और इसकी लेखिका है Rhonda Byrne. चलिए यहाँ पे एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन पढ़ते हैं इस बुक का। तो यहाँ पे हम जानेंगे वो Rhonda Byrne दुनिया की सबसे बेस्ट सेलिंग ऑथर में से एक है। उनकी यह मोटिवेशनल किताब दुनिया में सबसे ज़्यादा खरीदा जाने वाली किताबों में से एक है। इस किताब में lawofattraction यानी कि आकर्षण के सिद्धांतों को बहुत अच्छे से समझाया गया है। इस किताब की लेखिका एक आई टेलीविज़न लेखक प्रोड्यूसर है, जिन्होंने वर्ष 2006 में इस किताब को लिखा था और इसी नाम से एक फिल्म भी बनी थी। वर्ष 2006 साल और सात में इस किताब की 4 मिलियन से भी ज़्यादा कॉपीज़ और इस फिल्म की डीवीडी की भी 2 मिलियन कॉपीज़ बिक चुकी थी। अब तक इस किताब की 30 मिलियन से ज़्यादा कॉपीज़ बिक चुकी है और इसका 50 से ज़्यादा भाषाओं में अनुवाद हो चुका है। यह Audiobook summary प्रकाशित किताब को पढ़ने के बाद में लिखी गई है। यह पूरी किताब नहीं बल्कि उसका निचोड़ है। हमारी कोशिश रहेगी कि किताब के अस्तित्व से न भटकते हुए आप पर इसकी सही वर्णन पहुंचाया जाए। यह किताब कई ऐसे टीचर्स और मेंटर्स के अनुभव का संकलन है जो lawofattraction यानी कि आकर्षण के नियम पर बिलीव करते हैं। इन सभी के शब्दों और अनुभवों के साथ छेड़छाड़ न करने का यथासंभव कोशिश की गई है। यह उस समय की बात है जब Rhonda Byrne का जीवा-, जीवन उतार चढ़ाव के दौर से गुजर रहा था। अपने पिता की मृत्यु की वजह से वो न सिर्फ बहुत दुखी थी बल्कि अपने बिजनेस में भी काफ़ी कठिन समय से वो सामना कर रही थी। तभी उनकी बेटी हैली ने उनको the science of getting rich पढ़ने को दी। इस बुक में लिखी गई बातों को रोंडा ने अपने जीवन में अपनाने का फैसला किया, जिसकी वजह से रोंडा के जीवन में कई पर्सनल और फाइनेंशियल बदलाव आए। अपने जीवन में यह परिवर्तन देखने के बाद Rhonda Byrne चाहती थी कि ये बातें अधिक से अधिक लोगों तक पता चले, इसलिए उन्होंने एक विषय पर एक फिल्म बनाई। रोंडा ने हर उस टीचर, लेखक और वक्ता का इंटरव्यू लिया जो lawofattraction के बारे में कुछ न कुछ जानते थे। इस फिल्म के अपार सफलता के बाद में Rhonda Byrne ने इसी टाइटल द सीक्रेट नाम की यह बुक लिखी, जिसकी हिंदी अनुवाद रहस्य के बारे में हम आगे वाले, आने वाले चैप्टर्स में डिटेल्स में पढ़ेंगे। आखिर ये सीक्रेट क्या होता है? ये सीक्रेट है lawofattraction, जिसका सीधा सा अर्थ है आकर्षित करना, अर्थात हम जिसे चाहे आकर्षित कर सकते हैं। यदि आप दुख, बीमारी, गरीबी चाहते हैं तो ऐसे विचार सोचना स्टार्ट कर दीजिए। यकीनन आपको गरीब बनने से कोई नहीं रोक पाएगा। इसके विपरीत अगर आप अमीर, लोकप्रिय, स्वस्थ, हेल्दी, खुशी चाहते हैं तो खुशी, धन, सेहत के विचार स्टार्ट कर दीजिए और एक बार फिर, फिर यकीनन आपको अमीर बनने से भी कोई नहीं रोक सकता। यही आकर्षण का सिद्धांत है जो इस बुक में बहुत ही अच्छे तरीके से बताया गया है।
आकर्षण के नियम के इसी सीक्रेट को लेखक ने अपने जीवन में फील किया था। आकर्षण का नियम कहता है कि जो भी आप सोचते हैं ना, या फिर जिस विचार में आप अपना फोकस डालते हैं, वो आपके लाइफ में हो जाता है। हम उन्हीं चीज़ों और लोगों को अपनी तरफ आकर्षित करते हैं जिनमें हमारे समान वाइब्रेशंस होती है। समान चीज़ें समान चीज़ों को आकर्षण करती है। इसलिए अगर आप दौलत, शोहरत और सेहत हासिल करना चाहते हैं तो केवल इन्हीं के बारे में सोचें, या खुद ब ये सब चीज़ें खुद ब खुद चल के आपके पास आने वाली है। दुनिया की ऐसी कोई चीज़ नहीं जिसे आप पूरी शिद्दत से चाहे और वो पूरी ना हो, चाहे वो आपको वजन कम करना हो, अच्छे नंबर से पास होना ही क्यों ना हो। दुनिया की कोई सबसे शक्तिशाली चीज़ है हमारा मस्तिष्क, जिससे हम सब कुछ बदल सकते हैं और आकर्षण का नियम इस दुनिया का सबसे कारगर नियम है। ये किताब हमको सही मायने में उनकी मदद करती है जो इसकी मदद लेना चाहते हैं। सकारात्मक सोच में सोच की ताकत बताने वाली यह selfhelp book है जो यह रहस्य उजागर करती है कि जीवन में होने वाले बहुत सारे दुर्घटनाओं को अगर आप ना सोचें तो उनको आसानी से टाल सकते हैं। इसीलिए अगर आप ज़िंदगी में निराशा के दौर से गुजर रहे हैं और फिर से और एक नई शुरुआत करना चाहते हैं तो इस किताब को ज़रूर पढ़ें। यह निश्चित तौर पर आपकी हेल्प करने वाली है। यह किताब फिर से नई उम्मीदें लेकर के जीना सिखाएगी। यह किताब हर ना उम्मीद व्यक्ति को उम्मीद लेकर जीना सिखाएगी। यह सिखाएगी कि जीवन में धन्यवाद देने का कितना महत्व है और आपको चीज़ें मिलने से पहले ही धन्यवाद है, थैंकफुल होना सीखना चाहिए। सबसे बड़ी बात कि अगर आप सबसे बड़े सच में अपने जीवन में बदलाव चाहते हैं, चेंजेस चाहते हैं, तो आकर्षण का इस्तेमाल, ये नियम का इस्तेमाल एक या दो बार करना नहीं, बल्कि आपको इसकी आदत।